अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं गाज़िया शबनम आप सभी का इस्तकबाल करती हूँ आपके अपने NewsMoment में। तो चलिए बढ़ते हैं ख़बरों की तरफ, पर उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करती हूँ,
Please like, share and subscribe and forward YouTube channel NewsMoment. For more details and for advertisement, contact editor 9563830285.
चलिए बढ़ते हैं आज के पहले खबर की तरफ। मुश्तरका किसान मोर्चा एसकेएम आज भारत हिंद मनाएगा। 26 मार्च 2021 को कौमी दारुल हुकूमत की सरहदों पर किसानों के एहतजाज के 4 माह के मौके पर इसके खिलाफ सेंट्रल फॉर्म के 3 कवानीन 26 मार्च 2021 को BharatBandh सुबह 6 बजे शुरू होगा और शाम 6 बजे तक ख़त्म होगा। इस अरसे के दौरान मुल्क भर में तमाम सड़क और रेल ट्रांसपोर्ट, मार्केटें और दीगर अवामी मुकामात बंद रहेंगे। काश्तकार 28 मार्च को होलिका दहन के दौरान नए फार्म के कवानीन की कॉपियां जलाने का भी मंसूबा रखते हैं। वाज़ेह रहे कि एसकेएम ने वाज़ेह किया है कि जिन रियासतों और मरकज़ी इलाकों से असम्बली इंतखाबात होने जा रहे हैं, इन्हें 26 मार्च को BharatBandh से इस्तिस्ना हासिल होगा।
सफलता की शुरुआत सिर्फ मोशन के साथ। Motion open scholarship test for class 7th to 12th student. Get up to 50% scholarship for session 2021 to 22 at Durgapur. And for more details, please contact 9434 8222.
वज़ीर दाखिला अमित शाह, जो ज़िला पुरुलिया में बागवांडी असेंबली से बीजेपी की हिमायत याफ्ता जेजेयू पार्टी के उम्मीदवार की हिमायत में इंतखाबी मुहिम चलाने आए थे, ने कहा कि बंगाल में दीदी ने कोई आप अपग्रेडेशन का काम नहीं किया है और ना ही वो कर सकेंगी। इन्होंने कहा कि पुरुलिया में लोगों को पीने का पानी नहीं मिलता है, दवाई दस्तयाब नहीं है, रास्ते अच्छे नहीं हैं, ये सब लोग मरकज़ में भेजी गई रकम खाते हैं। इन्होंने बागवांडी असेंबली से बीजेपी की हिमायत याफ्ता एजेएसयू पार्टी उम्मीदवार से केले के निशान पर वोट डालने का मुतालबा किया। अमित शाह ने मजीद कहा कि हमें 2 मई को बंगाल से तृणमूल को हटाना चाहिए और ये देखना चाहिए कि आपको नरेंद्र मोदी की सरबराही में तमाम राहतें मिलेंगी। इसलिए इन्होंने जंगल महल में गुड गवर्नेंस के लिए मोदी सरकार दरकार दीदी नी का नारा लगाया। इन्होंने सबको पैगाम दिया है कि बीजेपी के उम्मीदवार और बीजेपी की हिमायत याफ्ता जेजेयू पार्टी को बागवंडी असेंबली से जीतने के लिए बनाएं। यहाँ बॉलीवुड सुपरस्टार मिथुन चक्रवर्ती ने मुंबा बाजार से बीजेपी उम्मीदवार गोरी सिंह सरदार की हिमायत में रोड शो किया। रोड शो के जरिए इन्होंने लोगों से मुतालबा किया कि वो लोटस की अलामत को वोट दें और गोरी सिंह सरदार को भारी वोट से जीतें।
जबकि भोजपुरी फिल्मी अदाकारों के मेंबरान पार्लियामेंट मनोज तिवारी और श्रावंती चटर्जी ने रघुनाथपुर और काशीपुर असेंबली से बीजेपी उम्मीदवारों विवेकानंद बोरी और कमलकांत हांसदा की हिमायत में रोड शो किया। दोनों विधानसभा में फिल्मी अदाकारों को देखने के लिए लोगों का बेहद मजमा आया। एवान कार गार्डन में CPM के दफ्तर में शिवंत मोर्चा ने यहां प्रेस मीटिंग की। मोर्चा के तमाम उम्मीदवारों का तारुफ जमुड़िया से आइस घोष, आसनसोल शुमाली से मुस्तकीम सिद्दीक, आसनसोल जुनूब से प्रशांतु घोष, दुर्गापुर मगरिब से देवेश चक्रवर्ती, दुर्गापुर मशरिक से उभास राय चौधरी, कुल्टी से चंदी चैटर्जी, पांडेश्वर से सुभाष बलियरी जैसे किया गया था। बाराबनी से परसन जी पटवेंदी, रानीगंज से Hemant Prabhakar, Gourango Chatterjee, district secretary Ashish Beg, CPI के आरसी सिंह, आईएनटीयूसी के हरजीत सिंह भी मौजूद थे। मुकर्ररीन ने रोज़गार के मसले से निपटना, मुआशरे में नफ़रत, अमन व अमान की सूरत हाल वगैरह पेश की। बेशतर उम्मीदवारों की जीत पर एतमाद था। मिस्टर मुस्तीम सिद्दीकी ने मुख्तलिफ़ मामलात में अपने मौक़िफ़ के बारे में वाज़ेह किया। इसका ख़याल था कि इसे झूठा करार दिया गया है, जबकि दिवेश चक्रवर्ती ने यकीन दहानी कराई कि हर चीज़ की तरतीब दिया जाएगा और इस बार मोर्चा हुकूमत बनाएगा। इस बार इंतखाबी गर्मी अपने उरूज पर है कि नारा खेला होबे के साथ इस कैच लाइन नारे के लहर ने इस बार भी बंगाली चित्रसील के बाज़ार में धूम मचा दी है। सियासी प्रोपेगेंडा की दहलीज को अबूर करने के बाद दुर्गापुर बेनाचीटी बाज़ार में स्लोगन टी शर्ट के बाद लड़कियों के चूड़ीदार पर लफ्ज़ खेला होबे भी नज़र आता है। चित्रासील में टेक्सटाइल के ताजिरों की इस नई चमक ने पहले ही मार्केट को अपनी लपेट में ले लिया है। टी शर्ट्स के साथ ही लड़कियों के चूड़ीदार को भी बिला इम्तियाज़ फ़रोख्त किया जा रहा है। शहर के गांव से लेकर वॉल तहरीर तक फ्लेक्स ज़ख़ीरा अंदोज़ी के नारे भी देखे जा रहे हैं। अब भांगा है खेला होबे को भी कहीं शामिल किया गया है। खेला होबे स्लोगन की तहरीरी टी शर्ट्स रियासत के बहुत से हाथ बाज़ारों में फ़रोख्त हो रही हैं। दुर्गापुर और बेनाचिटी बाज़ार में सिर्फ टी शर्ट्स ही नहीं बल्कि ख़वातीन के चूड़ीदार भी नज़र आ रहे हैं और बी के साथ लिखा हुआ लिबास भी देखा जा रहा है। इस सियासी नारे ने बंगाल चित्रासील में नए फैशन की जगह ले ली है। कारोबारी अफराद का कहना है कि कम उम्र लड़कों और लड़कियों में इसकी ज़्यादा मांग है। कारोबारी अफराद का कहना है कि हर रंग के सारफीन टी शर्ट्स और चूड़ीदार खरीद रहे हैं। मार्केट में टी शर्ट सौ रुपये और चूड़ीदार डेढ़ सौ रुपये की फ़रोख्त हो रही है। वर्ती चट्टोपाध्याय नामी एक ग्राहक ने कहा कि मुझे सियासत की समझ नहीं आती है, सिर्फ इंतखाबात के वक्त मैंने सुना है कि आपने खेला है, पता नहीं क्या खेला जाता है।
अंडाल से RAMANAND PASWAN के मुताबिक अंडाल से पांडेश्वर असेंबली हल्का के अंडाल पुलिस स्टेशन के तहत जुमा मनिया डी मोड़ कोडापाड़ा के इलाके में बुध के रोज़ होने वाले बम धमाके में एक नौजवान हलाक और दो नौजवान ज़ख्मी हो गए। मुतवफ़्फ़ी की शनाख्त श्रवण चौधरी पैंतीस साल के नाम से हुई है। ज़राए के मुताबिक जमाबाद बनियान डी मोड़ कोडापाड़ा के इलाके में बुध के रोज़ देर के वक्त करीब साढ़े बारह बजे कुछ नौजवान जमाबाद के इलाके में एक घर में बम बना रहे थे कि बम फट गया, जिसमें दो नौजवान जख्मी हो गए, जिनमें श्रावण चौधरी भी शामिल हैं, जिनके बारे में बताया जाता है कि वो तृणमूल कारकन हैं। वाक़े के फ़ौरन बाद शदीद जख्मी श्रवण चौधरी को इलाज के लिए रानीगंज के निजी अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टरों ने इसे मुर्दा करार दे दिया। पुलिस की पुलिस ने लाश को आसनसोल डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। इस धमाके में मजीद दो अफराद झुलस गए हैं और पुलिस इनकी तलाशी कर रही है। इस वाक़े के बाद से इलाके में तनाव की फिजा देखने को मिल रही है। लोगों में भी गम व गुस्सा पाया जाता है। वहां से सियासी इल्ज़ाम तराशी का दौरा भी शुरू हो गया। सीपीआईएम के कारकन परबत बोरी ने बताया कि तृणमूल के पांव तले से ज़मीन फिसल गई है, लिहाजा वोटिंग के दौरान दहशतगर्दी पैदा करने के लिए बमबारी की जा रही है। वोट के दौरान इन बमों को इस्तेमाल करने के लिए तृणमूल ने अपने कारकनों को कई इलाकों में बम बनाने का काम सौंपा है। यह हादसा खुद बम बनाते हुए हुआ। इन्होंने बताया कि मुतवफ़्फ़ी श्रवण चौधरी तृणमूल कारकन था। इस तरीके से यह बताना मुश्किल है कि कितने तृणमूल कारकन अपने हथेली पर अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। श्रवण चौधरी की तीन बीवियां हैं। पहली बीवी से कोई बच्चा नहीं था, दूसरी दूसरी से लड़का है, तीसरी बीवी से दो लड़कियां हैं। ममता बुध की रात ममता के घर पर शराब नोशी की और बच्चा सो जाने के बाद आधी रात को श्रावण अपने साथियों के साथ मुलहक काम कर रहा था कि अचानक धमाका हुआ और श्रवण चौधरी की मौत हो गई। कोयला और समात के पेशे रफ्त से ताल्लुक़ रखने वाला लोहा गैर कानूनी था। पांडेश्वर असेंबली से बीजेपी के उम्मीदवार जतिंदर कुमार तिवारी ने कहा कि पांडेश्वर के इलाके में तृणमूल कांग्रेस के दरख्वास्त दहिंदगान जो हमेशा बम बंदूक के साथ खेलते हैं, वो भी बावला मान ग्राम पंचायत के सरबराह हैं, जिन्होंने मुझ पर हमला किया और मेरे कुछ तृणमूल कांग्रेस के गुंडों ने कत्ल के लिए बम बनाने के लिए बम तैयार किया था। वही लोग बम बनाने के लिए काम कर रहे थे। फिर धमाके के नतीजे में एक शख्स हलाक और दो अफराद जख्मी हो गए। एतराफ़ जुर्म सुना, लेकिन अब ये बंगाल में नहीं होगा। इंतखाबात में तृणमूल पंचायत और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के इंतखाबात की तरह लोग भी लोग को डरा धमका कर और इन पर बमबारी करके वोट लूटना चाहते हैं, लेकिन हम ऐसा नहीं होने देंगे। हम भी मोहतात हैं। ताहम पुलिस ने बम धमाके के वाक़े की तरदीद की है। इस मौजू पर आसनसोल दुर्गापुर पुलिस के deputy commissioner police Abhishek Gupta ने बताया कि फ़िलहाल जाए वकू पर हम बनाने का कोई सबूत नहीं मिला है। पुलिस पूरे मामले की छानबीन कर रही है। इस सिलसिले में बावला ग्राम पंचायत सदर बी बेर बहादुर सिंह का कहना है कि ये वाक़या बीजेपी के नए और पुराने कारकुनों के माबेन हुआ है। कुछ नए लोग सातवीं नंबर पर बीजेपी में शामिल होने गए थे, लेकिन वहां एक बाहमी तनाज़ा इसके बाद भी कुछ ने बीजेपी में शमूलियत अख्तियार की थी, जिसमें जमाबाद के कुछ नौजवान भी शामिल थे। इसका नतीजा बीजेपी के नए और पुराने कारकुनों के माबैन तनाज़ा की वजह से जमाबाद में बम बनाने का काम है और फट पड़ा और एक हलाक हो गया, एक ज़ख्मी हुआ है और दो ज़ख्मी भी हुए हैं।
ঘটনাটা হয়েছে আমাদের উম, পাণ্ডবেশ্বর বিধানসভা টিএমসির পায়ের তলায় মাটি নাই, আর গোটা পাণ্ডবেশ্বর বিধানসভা এরা চাইছে সন্ত্রাস করবার জন্যে। সন্ত্রাস করবার জন্যে গোটা পাণ্ডবেশ্বর বিধানসভাতে এরকম এরা বোম বাঁধাবাঁধি সন্ত্রাস করতে চাইছে। আমাদের জামবাদে আমাদের পাড়া ধরা কালকে এখানে আমরা মিটিং করেছি, একটা পাড়া মিটিং। সমস্ত লোক বলল না আমরা বামফ্রন্ট জোট প্রার্থীকেই ভোট দেবো। তারপরে ইয়াদের নিন্দ ভেঙে যাওয়ার পর এই বোম বাঁধা এদের।
पुरुलिया जिला में इंतखाबात के पहले मरहले के लिए पार्टी की मुहिम का 27 मार्च आखिरी दिन था। चुनांचे इंतखाबी मुहिम के आखिरी दिन हेवी वेट रहनुमाओं और सितारों के रोड शो पर प्रमोशन दिन भर जारी रहा। जुमरात के रोज़ पुरुलिया में बांडवीन असेंबली हल्का से तृणमूल के उम्मीदवार राजीव बलूचन सोरेन बराबाज हल्का और जिला पुरुलिया के जिला सदर तृणमूल कांग्रेस के रुकन पार्लियामेंट अभिषेक बनर्जी सुशांत महतो की हिमायत में पहुंचे। ताहम बीजेपी इंतखाबी मुहिम में ज़्यादा पीछे नहीं है। वज़ीर दाखिला अमित शाह जिला पहुंच गए। इन्होंने बागमुंडी असेंबली के बीजेपी के नामजद करदा प्राची आशुतोष मेहता की हिमायत में एक जलसा आम मुनक्कद किया। इसके साथ अदाकारा मिथुन चक्रवर्ती ने पुरुलिया के मन बाजार असेंबली हल्का से बीजेपी उम्मीदवार गौरी सिंह सरदार के हिमायत में मान बाजार के इलाके में रोड शो किया। दूसरी तरफ पलिया के रघुनाथपुर असेंबली में बांसवाड़ा विवेकानंद बावरी थे और काशीपुर असेंबली से बीजेपी के उम्मीदवार कमलकांत हांसदा के हक में अदाकारा श्रुवंती चैटर्जी और बीजेपी के मेंबर पार्लियामेंट मनोज तिवारी ने रोड शो किया। पच्चीस मार्च को आसनसोल में गुजराती भवन के मौके पर एक कर्मी सम्मेलन का इनेकाद किया गया है। कायदीन और उम्मीदवार ने पार्टी के हामियों और कारकुनों से खिताब किया। इन्होंने पार्टी के लिए टीएमसी की हर प्लेट में होने वाले बदकारियों को एक दूसरे के साथ हम आहंगी में काम करने को कहा। मिस्टर कृष्णेंदु मुखर्जी, कृष्णा प्रसाद, शिव प्रसाद बर्मन वगैरह मौजूद थे। बाराबनी ब्लॉक से MANOJ SHARMA के मुताबिक दुम्हानी बाजार चालीस NatyaSena cultural unit कोई कटा त्यौहार नहीं। छोटे स्कूल के बच्चों के साथ दो रोज़ा ड्रामा की तरबियत पोनी बाज़ार के एक निजी ऑडिटोरियम में इख्तिताम पजीर हुई, जिसमें दामगनी स्कूल जमाना हाई स्कूल, जामगरिया हाई स्कूल के तकरीबन पैंतालीस स्कूल तलबा ने इसमें तरबियत दी। इन्होंने कहा, हम तकरीबन 40 साल के हैं। इस दौरान तकरीबन हर साल हम बड़े और छोटे की तरबियत करते हैं। अपने नए छोटे बच्चों के साथ हर मगरबी बंगाल या मगरबी बंगाल से बाहर ड्रामे कर सकेंगे। आसनसोल एसोसिएशन का इंतखाब बुध के रोज़ आसनसोल बार एसोसिएशन के ऑडिटोरियम में हुआ। रात 10 बजे इंतखाबी गिनती इख्तिताम पज़ीर हुई। इसके बाद फ़ातिहीन के नामों का ऐलान किया गया। आसनसोल बार एसोसिएशन के इंतखाब में राजेश तिवारी ने इस बार सदर के अहदे पर कामयाबी हासिल की। इसी दौरान बनी कुमार मंडल, जो पिछले कई सालों से सेक्रेटरी थे, ने अपना सेक्रेटरी बरकरार रखा। नायब सदर के अहदे पर असिस्टेंट सेक्रेटरी मणिपद्मा बनर्जी और सुप्रियो हजरा ने कामयाबी हासिल की, जबकि अभिजीत राय और सनातन धड़ा ने कामयाबी हासिल की। शांतु बनर्जी ने बतौर ख़जांची अपने मनसब को बरकरार रखा। ऑडिटर में प्रालिया चैटर्जी एक बार फिर जीत गईं। इस वक्त एग्जीक्यूटिव कमेटी में कुल 28 अफराद इंतखाबी कमेटी में खड़े थे, जिनमें अभी गेरी, अनूप मुखर्जी, धीरन चौधरी, अयान रंजन मुखर्जी, आंद्रिला चक्रवर्ती, रीटा कावी और अजवाल कांति मंडल शामिल हैं। इलेक्शन में मजमूई तौर पर चौवन अफराद ने कागजात नामजदगी जमा करवाए थे। दरियासना बुध के रोज़ 820 वकला ने अपने मनपसंद उम्मीदवारों का इंतखाब करते हुए वोट कास्ट किए। कमीशन का कूड़ा दोबारा चल रहा है। रियासत में पोलिंग से 48 घंटे पहले डीएम पर कार्रवाई, चार आईपीएस भी नाप गए। इंतखाबात के पहले मरहले से ऐन कबल इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन कमीशन के जरिए ज़िला झारग्राम के डीएम और district election officer Ayesha Rani को हटा दिया है और इनकी जगह जोशी दास गुप्ता को ज़िला का इंतखाबी अफसर मुकर्रर किया है। इसके साथ ही इलेक्शन कमीशन ने चार आईपीएस अफसरान को बरतरफ करने का हुक्म भी दिया है और कहा है कि तमाम अफसरान को इंतखाबी ड्यूटी से अलग रखना पड़ेगा। इलेक्शन कमीशन की हिदायत पर जारी होने वाले रिलीज़ के मुताबिक रियासत के मगरबी जोन के एडीजी संजय सिंह को इनके अहदे से हटा दिया गया है और इनकी जगह डॉक्टर राजेश कुमार को मगरबी जोन का एडीजी मुकर्रर किया गया है। इस तरह डायमंड हार्बर के superintendent police Abhijit Banerjee, doctor K Kannan, superintendent police Cooch Behar की जगह पर अरिजीत सिन्हा को और डीसीपी जनूबी कोलकाता सुधीर नीलकंठम की जगह आकाश मुगरिया को मुकर्रर किया गया है। कमीशन के जारी करदा ऐलान एलामिये के मुताबिक ज़िला झारग्राम के district election officer Ayesha Raniganj को इलेक्शन की तकमील तक चीफ सेक्रेटरी के दफ्तर में तैनात किया जाएगा। इससे कबल इलेक्शन कमीशन ने बंगाल के सलामती के मुशीर सरजीत कार पुरकायस्थ और डीजीपी वीरेंद्र को हटा दिया था। बंगाल में इंतखाबात सत्ताईस मार्च को हैं। मगरबी बंगाल में पहले मरहले के इंतखाबात सत्ताईस मार्च को होने जा रहे हैं। रियासत के पाँच अजला में वोट डाले जाएंगे, जिसमें झारग्राम, पुरुलिया, बांकुड़ा, मगरबी मदनीपुर और मशरकी मदनीपुर अजला की नशिस्तें शामिल हैं।
आसनसोल में कोयला स्मगलिंग केस में मास्टर माइंड अनूप माझी उर्फ लाला बंगाल में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक बड़ी रिलीफ है। अदालत ने अनूप माझी की गिरफ्तारी पर 6 अप्रैल तक रोक दिया है। अब 6 अप्रैल तक सीबीआई के टीम अनूप माझी को गिरफ्तार नहीं कर सकेगी। हमें बताएं कि अनूप माझी ने सीबीआई केस के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की है। सुप्रीम कोर्ट ने बंगाल में कोयला चोरी केस के मास्टरमाइंड अनूप माझी की गिरफ्तारी से रोक दिया है। अनूप माझी ने सीबीआई की तहकीकात पर सवाल उठाया है, जिस पर सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने समाअत के दौरान कहा कि कोयले की स्मगलिंग का मामला रेलवे से मुताल्लिक है, लिहाजा रियासत से इसकी मंजूरी लेने की ज़रूरत नहीं है। इससे कबल तृणमूल कांग्रेस के यूथ विंग लीडर विनय मिश्रा के भाई विकास मिश्रा को ईडी टीम ने दिल्ली से गिरफ्तार किया था। कुल्टी से नियामतपुर में कुल्टी बीजेपी के एहतजाज ने कच बिहार जीटी रोड बीजेपी अहलकारों के कत्ल के खिलाफ एहतजाज किया। जाम करते हुए रोड पर फॉर्म किया। कुल्टी पुलिस स्टेशन के तहत नियामतपुर पटी पुलिस ने पुलिस को सड़क को ट्रैफिक जाम से पाक करने का फ़र्ज़ किया है। एहतजाज की क़यादत कुल्टी बीजेपी के उम्मीदवार डॉक्टर अजय पोदार ने की। इस मौके पर इनके साथ ख़वातीन रहनुमा परमिता पटनायक, तंजो सिन्हा, मजदूर रहनुमा टिंकू वर्मा, मंडल चार के सदर सत्यजीत दास, जनरल सेक्रेटरी झंडू सेन, युवा मोर्चा के बोर्ड सदर संजू घोष, अमित सिंह, विनोद सिंह, सोलन बादल, युवा मोर्चा के कुल्टी कन्वीनियर पंकज शाह शंकर भी मौजूद थे। यादव समेत बीजेपी कारकुनान की एक बड़ी तादाद मौजूद थी। पोदार ने कहा कि हमारे कच बिहार डिविजनल सदर अमित सरकार को तृणमूल कायदीन के कहने पर कत्ल किया गया। वहीं पुलिस इंतजामिया गैर फ़आल रही। इन्होंने मुतालबा किया कि मुजरिमों को जल्द से जल्द मुकम्मल किया जाए। श्रीपुर से रवि पासवान के मुताबिक जमुड़िया के बीजेपी उम्मीदवार श्रीपुर के इलाके में आए। प्रमोद पाठक और हामियों जैसे मुतअद्दिद रहनुमा घर घर जाकर अपने उम्मीदवार का तारुफ करवाते रहे। इन्होंने यहाँ एक इंतखाबी दफ्तर का इफ्तिताह भी किया।
भारत माता की बीजेपी जिंदाबाद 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 बीजेपी जिंदाबाद जिंदाबाद
मुत्तहिदा मुहाज़ जमूरिया असेंबली से CPM के उम्मीदवार अयाश घोष ने जेडीयू का नारा बुलंद करते हुए जमूरिया हल्का में इंतखाबी मुहिम का आगाज़ किया। इन्होंने BJP हुकूमत आर नी दार कर की तरह तृणमूल हुकूमत आर नी दरकार, दुर्नीति सरकार आर नी दरकार के आवाज़ के साथ हमारी आज़ाद प्यारी आज़ाद ज़िंदगी हक छीनने का हक बुलंद किया। इत्तेफाकी तौर पर अयाश घोष ने एनयू के तहरीक से मंज़र आम पर आए। इस बार इन्हें मुत्तहिदा मुहाज़ की जानिब से जमूरिया विधानसभा से दरख्वास्त गुजार मुकर्रर किया गया है।
आजादी। तो हक हमारा। आजादी। तो जान से प्यारी। आजादी। तो जान से प्यारी। आजादी। तो तुम ना दोगे। आजादी। तो तुम ना दोगे। आजादी। हम छीन के लेंगे। आजादी। हम लड़ के लेंगे। आजादी। तो हक हमारा। आजादी। तो हक हमारा। आजादी। तो जान से प्यारा। आजादी। तो जान से प्यारा। आजादी। तो आजादी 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 आजादी।
और आखिर में हमारा SMS of the moment. I forgive but I also learn a lesson. I won't hate you but I will never get close enough for you to hurt me again. I can't let my forgiveness become foolishness. मैं माफ़ करता हूँ लेकिन मैं भी एक सबक सीखता हूँ। मैं तुमसे नफ़रत नहीं करूँगा लेकिन मैं कभी भी इतना करीब नहीं हो जाऊँगा कि आप मुझे तकलीफ़ दो फिर से और बेवकूफ़ बनाओ।
तो इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी, पर उससे पहले please like, share and subscribe. अस्सलाम वालेकुम।